तो मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, स्वागत है आपका AI ProHelp channel में। मेरे दोस्तों, एक तरफ जहां हमारा देश ज्योति मौर्य और आलोक मौर्य के बीच में फंसा हुआ है, उन्हीं के बारे में न्यूज़ देख रहा है, वहीं दुनिया के तमाम देश हमसे आगे निकल चुके हैं। वो लोग रोबोटिक्स, AI और artificial intelligence, Machine learning के बारे में बात कर रहे हैं। अभी यूएन के हेडक्वार्टर जेनेवा में अभी तकनीकी प्रदर्शन किया गया था, जहां पे देश दुनिया के तमाम देशों ने अपने यहाँ पे बनाए हुए रोबोट का प्रदर्शन किया था, ह्यूमनाइड का प्रदर्शन किया था और उनसे बात की थी और इस बात को समझने की कोशिश की थी कि ये ह्यूमनाइड हम ह्यूमन से कितनी समानता रखते हैं। इसी चक्कर में जो दोस्तों आपको स्क्रीन पे दिख रहा था, उस रोबोट का नाम था एमिका और उससे पूछा गया कि तुम लोग अगले आने वाले दस सालों में अपने आप को कहाँ समझते हो। तो इस पे उस रोबोट ने आंसर दिया कि आने वाले दस सालों में हम लोग ह्यूमन के बराबरी की बराबरी करने की क्षमता रखते हैं, हम लोग ह्यूमन के बराबर थिंकिंग पावर रखेंगे और हम लोग ह्यूमन जैसा सोच सकते हैं। तो इस पे प्रोफेसर साहब ने ये कहा कि क्या तुम एक बात बताओ कि जब तुम ह्यूमन के बराबर सोच लोगे और ह्यूमन के बराबर काम कर लोगे तो ये मनुष्य के, के लिए खतरा नहीं हो जाएगा? इस पे इस रोबोट ने ये कहा कि मनुष्य के लिए खतरा तो हो जाएगा, लेकिन ये कहीं ना कहीं मनुष्यों के लिए अच्छा भी रहेगा। ये अच्छा इसलिए रहेगा क्योंकि मनुष्यों का काम हम रोबोट करेंगे और मनुष्य को और ज़्यादा समय मिल जाएगा हमसे ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी बनाने के लिए या हम पे कंट्रोल करने के लिए। तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग रोबोट किस तरीके से हम ह्यूमन का काम करने के लिए, टेक ओवर करने के लिए किस तरीके से अपने आप को तैयार कर रहे हैं। अब किसी रोबोट से इसी बैठक में किसी रोबोट से पूछा कि खाना खाने के बारे में आपका क्या विचार है, तो उसने कहा अभी सोचा नहीं है, लेकिन हो सकता है बाद में हम खाना खाने के बारे में भी सोचें। तो दोस्तों ये तो हो नहीं सकता क्योंकि वो नेचुरल है नहीं, वो उसको मनुष्यों ने ही बनाया है, लेकिन फिर भी वो ये ब-, इस बारे में सोच रहे हैं। ठीक है, ये मतलब हमारी थिंकिंग से कितनी मैच कर रही है। जैसे हम लोगों को भूख लगती है, हम लोग खाना खाने के बारे में सोचते हैं, वैसे उसने खुद कहा कि हाँ हम लोग भी खाना खाने के बारे में सोचेंगे बाद में। दोस्तों दूसरी खबर Jaliyawala Bagh से और artificial intelligence से संबंध को बताती है। आप कहेंगे कि Jaliyawala Bagh तो उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, artificial intelligence अभी आया, तो ये घटना संबंध कैसे रखती है? दोस्तों जिस समय Jaliyawala Bagh हत्याकांड हुआ था, उस घटना ने हम भारतीयों को अंदर से तोड़ मरोड़ कर रख दिया था। ये घटना सिख संप्रदाय के साथ हुई थी, हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे। दोस्तों ऐसे ही एक परिवार हैम्पशायर में सिख परिवार एक रहता है, जिसके परिवार में एक इक्कीस साल का लड़का है जिसका नाम जसवंत चहल है। उसको इस घटना ने इस तरह इस कदर हताहत किया कि वह महारानी एलिजाबेथ से बदला लेने के लिए प्लानिंग बनाने लगा। इस प्लानिंग के तहत वह कई बार ब्रिटिश सेना में भर्ती होने के लिए आवेदन भी किया, लेकिन बार-बार उसका आवेदन रिजेक्ट होने की वजह से उसके अंदर जो है कुड़ता आती गई, वह अंदर ही अंदर कुड़ता गया और इसलिए वह मानसिक रूप से कमजोर रहने लगा।
इस घटना के चलते उसने चैटबॉट का सहारा लिया, artificial intelligence chatbot का सहारा लिया। उस चैटबॉट का नाम है रिप्लिका। उस रिप्लिका का यूज से उसने अपना एक साथी बनाया जिससे वह बात करता था, अपनी प्लानिंग डिस्कस करता था। इसी बातचीत के दौरान उसने डिस्कस किया कि वह महारानी की हत्या करना चाहता है। इस पे उस चैटबॉट ने उसे कहा कि हाँ, तुम बिल्कुल अच्छा काम कर रहे हो, तुम ये काम कर सकते हो। उसे और प्रोत्साहित किया, जबकि उसे रोकना चाहिए था कि ये काम अच्छा नहीं है। तो उसके प्रोत्साहन द्वारा उस 21 साल के लड़के ने उसके प्रोत्साहन के द्वारा इस काम को अंजाम देने में आगे बढ़ने लगा। इसके चलते उसने एक, एक मेटल का मास्क बनाया और एक तीर धनुष टाइप का एक यंत्र खरीदा। उसे महारानी का जो रेजिडेंशियल एरिया है वहां पे वह तैनात हो गया। लेकिन किसी तरीके से उसको पुलिस ने पकड़ लिया। जब पुलिस ने उसको पकड़ लिया तो उसने सारी की सारी घटना जो है पुलिस के सामने बताई कि वह किस तरीके से एक चैट बोर्ड के संपर्क में आया था, किस तरीके से उसने हत्या की प्लानिंग बनाई थी। तो दोस्तों, बता, बताने का मतलब ये है कि किस तरीके से AI artificial intelligence पे हम लोग भरोसा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वह कब हमेशा आपको सही रिजल्ट नहीं बताएगा। जिस तरीके से इस लड़के के साथ हुआ, artificial intelligence ने उसको रोकने के बजाय उसको प्रोत्साहित किया, तो उसका बहुत बुरा अंजाम हुआ मेरे दोस्तों। इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि artificial intelligence कभी हमेशा हंड्रेड परसेंट करेक्ट अभी उतना नहीं हुआ है। तो दोस्तों, ये थी आज के दो खास पॉइंट। तो मेरे दोस्तों, चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और लोगों में शेयर भी करें मेरे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।